Hey guys, welcome to Devbhoomi career point. तो जैसा कि आप थंबनेल देखकर समझ गए होंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण उत्तराखंड स्टैटिक जीके का टॉपिक लेकर आपके लिए आया हूं मैं। यहां पर हम देखेंगे उत्तराखंड राज्य में सेलिब्रेट होते हैं जो डेज, क्यों मनाए जाते हैं, किस तिथि को मनाए जाते हैं, संक्षिप्त में अध्ययन करेंगे। बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण टॉपिक है आपके आगामी समूह ग परीक्षाओं हेतु, तो बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है आपने, एक एक पॉइंट को देखना है। कौन सा दिवस क्यों मनाया जाता है, ये महत्वपूर्ण क्वेश्चन बन जाता है, क्योंकि दिवस तो सभी को याद होते हैं कि इस तिथि को ये दिवस मनाया जाता है, लेकिन क्यों मनाया जाता है, कुछ ऐसे भी दिवस हैं जिनका आज हम अध्ययन करने वाले हैं। तो बहुत अच्छा टॉपिक है, बहुत सारी नॉलेज आपको मिलेगी। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे देखिए राज्य स्थापना दिवस, ठीक है। ये तो सिंपल है, हाँ मैं जानता हूँ सभी लोगों को पता है कि हमारे प्यारे उत्तराखंड का जो गठन हुआ था 9 नवंबर 2000 को हुआ था, और उसके बाद 1 जनवरी 2007 से राज्य को उत्तराखंड नाम दिया गया। जब राज्य गठन हुआ था 9 नवंबर 2000 को, तो राज्य को उत्तरांचल नाम दिया गया था, ठीक है। उत्तरांचल में बसा हुआ है, ठीक है, इसलिए उत्तरांचल नाम था। बाद में उत्तराखंड इसको किया गया 1 जनवरी 2007 से। तो राज्य स्थापना दिवस अगर एग्जाम में पूछा जाएगा तो ये तो आपको पता ही है, 9 नवंबर को हम प्रत्येक वर्ष अपना राज्य स्थापना वर्ष मनाते हैं, ठीक है। अब बात करेंगे इसके बाद जो अगला दिवस है बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है दोस्तों, लोक संस्कृति दिवस, ठीक है। तो लोक संस्कृति दिवस देखिए दोस्तों, ये मनाया जाता है 24 दिसंबर को। कब मनाया जाता है? 24 दिसंबर को। क्यों मनाया जाता है? क्योंकि 24 दिसंबर को ही उत्तराखंड के गांधी नाम से फेमस व्यक्ति इंद्रमणि बडोनी जी का जन्म दिवस आता है, ठीक है। तो उत्तराखंड देखिए पहाड़ी अंचल भी है, मैदानी अंचल भी है। उत्तराखंड में पहाड़ी अंचल में अलग ही लोक संस्कृति देखने को मिलती है, विभिन्न जनजातियों की लोक संस्कृति अलग है, मैदानी क्षेत्रों में लोक संस्कृति अलग है। तो इन लोक संस्कृतियों को एकजुट करने के लिए, इन लोक संस्कृतियों को संरक्षण प्रदान करने के लिए प्रत्येक वर्ष ये दिवस मनाया जाता है उत्तराखंड के गांधी इंद्रमणि बडोनी जी के जन्म दिवस पे। बडोनी जी की मैं बात करूँ देखिए दोस्तों, इनका जन्म हुआ था 1925 को, 24 दिसंबर 1925 को, और गाँव का नाम है अखोड़ी गांव, टिहरी गढ़वाल, ठीक है। कहाँ पे हुआ था इनका जन्म? टिहरी गढ़वाल में, ठीक है। तो इन्हीं के दिवस को हम लोक संस्कृति, सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण डे है ये मेरे हिसाब से उत्तराखंड के संदर्भ में, क्योंकि उत्तराखंड लोक संस्कृतियों का प्रदेश माना जाता है। यद्यपि छोटा सा राज्य है, लेकिन विभिन्न प्रकार की लोक संस्कृति इस राज्य को अनूठा बनाती है। तो आपको याद रखना होगा, सभी पॉइंट महत्वपूर्ण है इसके। इसके बाद जो नेक्स्ट डे है देखिए, ये पिछले वर्ष से ही हमने शुरुआत की है दोस्तों इन दिवसों की। कुमाऊनी भाषा दिवस 1 सितंबर को मनाया जाता है, जबकि गढ़वाली भाषा दिवस 2 सितंबर को मनाया जाता है, ठीक है। 2018 से इसकी आधिकारिक शुरुआत की गई। कुमाऊनी भाषा और गढ़वाली भाषा को पहचान दिलाने हेतु, संरक्षण के लिए, ठीक है। आज की डेट में देखिए जितनी भी हमारी यूथ आ रही है वो अपनी भाषा को भूलते जा रहे हैं, जो कि दुखद विषय है। तो इसको कम करने के लिए और भाषा का क्रेज़ ज़्यादा हो हमारी ऑडियंस के बीच, इसके लिए ये दो दिवस सेलिब्रेट किए जा रहे हैं। और ध्यान रखेंगे गढ़वाली भाषा से एक यहाँ पे महत्वपूर्ण पॉइंट बनता है, राज्य के किस जनपद ने गढ़वाली को स्कूली पाठ्यक्रम में शुरू किया है? तो देखिए पौड़ी गढ़वाल पहला ऐसा जनपद बन गया है दोस्तों जिसने स्कूली शिक्षा में गढ़वाली भाषा को ऐड किया है, ठीक है। तो स्कूली शिक्षा में गढ़वाली भाषा भी पढ़ाई जा रही है पौड़ी जनपद में, तो पहला जनपद है, ये ध्यान रखेंगे, महत्वपूर्ण पॉइंट है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, देखते हैं राज्य जल दिवस, ठीक है। तो देखिए आज जल के संसाधन सीमित हो गए हैं दोस्तों, पीने योग्य पानी बहुत कम बचा है अब पृथ्वी पर। इसको देखते हुए विश्व जल दिवस तो मनाया जाता है प्रत्येक वर्ष 22 मार्च को, ठीक है, उसको तो हम सेलिब्रेट करते ही हैं। इसके साथ साथ उत्तराखंड राज्य देखिए जल संसाधन प्रदेश माना जाता है। यहाँ पे विभिन्न प्रकार की सदानीरा नदियाँ बहती है, विभिन्न ग्लेशियर हैं यहाँ पे, ठीक है। तो इन ग्लेशियरों को हमारा जो शुद्ध जल है उसके संरक्षण हेतु राज्य में राज्य जल दिवस प्रत्येक वर्ष 25 मई को सेलिब्रेट किया जाता है। बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट है, अच्छे से याद रखें, 25 मई। और अगर विश्व जल दिवस आता है तो 22 मार्च। जल है तो कल है दोस्तों, प्लीज़ आपसे भी रिक्वेस्ट है, एक एक बूंद बचाएं। अगला देखिए हरियाली या हरेला दिवस। तो देखिए उत्तराखंड जल संसाधन संपन्न प्रदेश है, इसके साथ साथ वन संसाधन संपन्न प्रदेश भी है उत्तराखंड, ठीक है। विभिन्न प्रकार के वन यहाँ पर देखने को मिलते हैं। और इसके साथ साथ देखिए हरियाली और हरेला, हरेला जो है हमारा एक राजकीय त्यौहार भी है, ठीक है, राजकीय त्यौहार है। तो प्रत्येक वर्ष राजकीय त्यौहार 5 जुलाई को मनाया जाता है, इसी को हरेला दिवस या हरियाली दिवस कहा जाता है उत्तराखंड में, ठीक है। पारंपरिक एक त्यौहार होता है दोस्तों जिसमें विभिन्न प्रकार के अनाजों को एक थाल में बोया जाता है, फिर उसी के बाद उन अनाजों के जो छोटे-छोटे पौधे आ जाते हैं उनको मंदिर में चढ़ाया जाता है और सिर में भी धारण किया जाता है और बोला जाता है कि बहुत शुभ होता है, ठीक है। तो हमारे पारंपरिक तौर तरीके से भी जुड़ा हुआ एक उत्सव है हरेला, और साथ ही हरियाली का भी ये संबोधन करवाता है। 5 जुलाई को प्रत्येक वर्ष मनाते हैं हम। इसके बाद अगला जो दिवस है दोस्तों ये है राज्य वृक्षारोपण दिवस, ठीक है। तो उत्तराखंड में राज्य वृक्षारोपण दिवस प्रत्येक वर्ष 25 जुलाई को मनाया जाता है। क्यों मनाया जाता है? क्योंकि 25 जुलाई को हमारे राज्य के अमर शहीद श्रीदेव सुमन जी की पुण्य स्मृति होती है, ठीक है। देखिए श्रीदेव सुमन तो हम हर किसी को पता है इनके बारे में। इनका जन्म हुआ था जौलगांव टिहरी में, ठीक है, जौलगांव टिहरी कई बार पूछ लिया जाता है, महत्वपूर्ण व्यक्तित्व है उत्तराखंड के, तो याद होना चाहिए आपको। इनका जन्म हुआ था जौलगांव टिहरी में 25 मई 1916 में, ठीक है। और इसके बाद देखिए जैसे ही इन्होंने होश संभाला दोस्तों, तो टिहरी में जो उस समय निरंकुश राजतंत्र चल रहा था उसके खिलाफ इन्होंने आवाज़ उठाई थी, ठीक है। और उसी निरंकुशता का इन्होंने विरोध किया और ये आमरण अनशन पर चले गए, ठीक है। और जेल में इनको बंद कर दिया गया और जेल में ही इन्होंने आमरण अनशन, जो भूख हड़ताल थी, कुछ खाया पिया नहीं, फलस्वरूप क्या हुआ, 84 दिन बाद इनकी सेहत इतनी ख़राब हुई कि ये पंचतत्व में विलीन हो गए। डेट थी 25 जुलाई 1944, ठीक है। तो 1944 25 जुलाई, इसी दिन ये पंचतत्व में विलीन हुए थे, इसलिए इनके पुण्यतिथि को प्रत्येक वर्ष राज्य सरकार राज्य वृक्षारोपण दिवस के रूप में सेलिब्रेट करती है, ठीक है। तो बहुत बड़ी विभूति थी उत्तराखंड की, महान विभूति में मैंने इनके बारे में डिटेल में आपको दिया है, आप देख सकते हैं वहाँ पे। इसके बाद देखिए हिमालय दिवस, ये भी महत्वपूर्ण एक डे है। देखिए उत्तराखंड में हिमालय की चोटियों का विहंगम दृश्य तो आपने देखा ही है दोस्तों, और हिमालय के संरक्षण के लिए, हिमालय को एक विशिष्ट पहचान दिलाने के लिए उत्तराखंड सरकार ने वर्ष 2014 में इस दिवस की शुरुआत की थी। उस समय तत्कालीन जो हमारे सीएम थे वो थे हरीश रावत, इनके द्वारा इसकी शुरुआत हुई थी। और हिमालय दिवस प्रत्येक वर्ष 9 सितंबर को मनाया जाता है। देखिए उत्तराखंड के ज़्यादा दिवस आप देख रहे हैं दोस्तों, सितंबर में काफ़ी दिवस आ रहे हैं, जैसे कुमाऊनी भाषा दिवस 1 सितंबर, गढ़वाली भाषा दिवस 2 सितंबर, अभी ये हिमालय दिवस आ गया 9 सितंबर, ठीक है। नेक्स्ट डे है दोस्तों उत्तराखंड गौरव दिवस। देखिए फिर से सितंबर का ही डे है ये, 10 सितंबर को मनाते हैं हम उत्तराखंड गौरव दिवस। क्यों? क्योंकि उत्तराखंड के एकमात्र भारत रत्न पंडित गोविंद वल्लभ पंत जी का जन्मदिन आता है 10 सितंबर को। इनका जन्म हुआ था 10 सितंबर अट्ठारह सौ सत्तासी को। कहाँ पे हुआ था? अल्मोड़ा में एक गांव है दोस्तों, खूंट गांव, ठीक है। तो अल्मोड़ा जनपद के खूंट में इनका जन्म हुआ था। और उसके बाद देखिए राजनीति में काफ़ी सक्रिय रहे, काफ़ी बड़ी हस्ती थे राज्य के, और राज्य से एकमात्र ये सबसे बड़ा जो नागरिक सम्मान है भारत देश का वो प्राप्त किया इन्होंने। और देखिए उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री रहे, साथ ही भारत के गृह मंत्री भी रहे, ठीक है। तो इन्हीं के जो विशेष योगदान को देखते हुए इनके जन्मदिवस को राज्य सरकार ने उत्तराखंड गौरव दिवस के रूप में मनाने का निर्णय लिया। तो प्रत्येक वर्ष 10 सितंबर को ये मनाया जाता है। महत्वपूर्ण डे है, अच्छे से याद रखें। इसके बाद है देखिए जागर संरक्षण दिवस, बहुत ही महत्वपूर्ण है दोस्तों। देखिए उत्तराखंड में जागर जो है पौराणिक गाथाएं हैं, ठीक है। जागर ऐसा एक संगीत की एक ऐसी विधा है जहाँ पे जागर जब गाया जाता है तो देवता अवतरित हो जाते हैं लोगों में, ठीक है, संबंधित व्यक्तियों में। और इसीलिए जागर को संरक्षित करने के लिए डांडी कांठी क्लब है राज्य में एक, ठीक है, डांडी कांठी क्लब है। तो इसके द्वारा जागर संरक्षण दिवस मनाया जाता है, जो कि 17 दिसंबर सितंबर को मनाया जाता है, ठीक है, क्योंकि 17 सितंबर दोस्तों जागर सम्राट प्रीतम भरतवाण जी का जन्मदिन है। प्रीतम भरतवाण जिनका जन्म हुआ था 17 सितंबर 1971 को, ठीक है। कहाँ पे हुआ था? देहरादून में, ठीक है, महत्वपूर्ण पॉइंट है, देहरादून में जन्मे दोस्तों। उसके बाद देखिए देश विदेशों में काफ़ी प्रसिद्धि प्राप्त की इन्होंने, और जागर में इतनी महारत हासिल है इनकी, जागर सम्राट इनको कहा जाता है। और इनके विशिष्ट योगदान को देखते हुए 2019 में इन्हें जो भारत का प्रतिष्ठित नागरिक सम्मान है पद्मश्री, तो पद्मश्री से सम्मानित किए गए। ये भी करंट का एक क्वेश्चन बन सकता है आगामी परीक्षाओं में, ठीक है। 2019 में उत्तराखंड के 3 व्यक्तियों को देखिए पद्म अवार्ड दिए गए, प्रीतम भरतवाण जी और अनूप शाह जो कि नैनीताल से हैं, फोटोग्राफी करते हैं, इनको पद्मश्री अवार्ड दिया गया। जबकि जो हमारी राज्य की पर्वतारोही हैं बछेंद्री पाल जी, उनको पद्म भूषण से सम्मानित किया गया। तो 3 व्यक्तियों को पद्म अवार्ड मिले हैं 19 में, ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो इन्हीं के जन्म दिवस को जागर संरक्षण दिवस के रूप में सेलिब्रेट किया जाता है। और कौन सा क्लब मनाता है ये मैंने आपको बता दिया, किस क्लब ने इसकी शुरुआत की थी, तो ये था डांडी कांठी क्लब, ठीक है, महत्वपूर्ण है भी।
इसके बाद देखिए उत्तराखंड साहित्य दिवस, ये भी बहुत महत्वपूर्ण डे है दोस्तों। देखिए उत्तराखंड के एक प्रमुख साहित्यकार थे हरिदत्त भट्ट शैलेश। किस नाम से रचना करते थे? शैलेश नाम से, ठीक है। क्वेश्चन आ सकता है उत्तराखंड के कौन से साहित्यकार थे जो शैलेश नाम से रचनाएं करते थे, तो ये हैं हरिदत्त भट्ट जी। इनका जन्म हुआ था दोस्तों भटवाड़ी में, भटवाड़ी में जन्म हुआ इनका। कब हुआ था? जन्म हुआ था 15 जून 1926 को, ठीक है। 15 जून 1926 को इनका जन्म हुआ और 19 सितंबर 2011 को ये पंचतत्वों में विलीन हो गए थे, ठीक है। इसलिए जो 19 सितंबर है जब ये पंचतत्वों में विलीन हुए, इसी डे, डे को इनकी पुण्यतिथि है, इसलिए इसी डे को उत्तराखंड में साहित्य दिवस के रूप में मनाया जाता है, ठीक है। देखिए हरिदत्त भट्ट शैलेश की कुछ प्रमुख रचनाओं की मैं बात करूँ तो प्रमुख रचनाएं हैं गढ़वाली भाषा और उसका साहित्य, आ, मेरी सतरंगी सौ कहानियाँ, शिखर और शिखर, अभियान और अभियान, नौबत, घूमते चेहरे, बहुत ही फेमस इनकी रचनाएं हैं, ठीक है। तो इन्हीं की स्मृति, पुण्य स्मृति जो है उसमें मनाया जाता है उत्तराखंड साहित्य दिवस। देखिए ये फिर से सितंबर आ गया, तो सितंबर में काफ़ी सारे डेज हैं उत्तराखंड के, ध्यान रखेंगे। इसके बाद देखिए राज्य प्रेरणा दिवस, बहुत महत्वपूर्ण डे है दोस्तों, ठीक है। तो राज्य की प्रेरणा है नरेंद्र नेगी जी, लोक गायक हैं। देखिए उत्तराखंड राज्य के बारे में एक बहुत अच्छी कहावत बोली जाती है, अगर आपको उत्तराखंड के बारे में जानना है या तो आप विविध प्रकार की किताबों को पढ़ लीजिए या आप सिर्फ नरेंद्र नेगी जी के गानों को सुन लीजिए, ठीक है, क्योंकि वो राज्य के मिट्टी से जुड़े हुए गाने होते हैं, आप उत्तराखंड राज्य को समझ जाएंगे सिर्फ इनके गाने सुनकर। इसलिए उत्तराखंड के इस महान विभूति के जो जन्मदिन है उस जन्मदिन को राज्य प्रेरणा दिवस के रूप में मनाया जाता है, ठीक है। नरेंद्र नेगी जी की मैं बात करूँ, इनका जन्म हुआ था बारह अगस्त उन्नीस सौ उनचास को, बारह अगस्त 1949 को, ठीक है। कहाँ हुआ था जन्म इनका? पौड़ी गढ़वाल में, ठीक है। और देखिए इनकी विशिष्ट रचनाओं को देखते हुए, इनके टैलेंट को देखते हुए, टिहरी डैम पे जो इन्होंने उस समय मार्मिक रचना दी थी अपनी, उसको देखते हुए इनको पहाड़ों का डायलन भी कहा जाता है। पहाड़ों का डायलन, अगर क्वेश्चन बनता है किसी एग्जाम में, पहाड़ों का डायलन किसे कहा जाता है, तो पहाड़ों का डायलन नरेंद्र सिंह नेगी को कहा जाता है। अब आप ये पूछेंगे कि डायलन कौन है, तो देखिए डायलन जो व्यक्ति हैं, देखिए, देखिए दोस्तों डायलन थॉमस इनका पूरा नाम है। ये इंग्लैंड वेल्स के एक प्रमुख कवि और लेखक थे, ठीक है। हाँ, इसी इन्हीं से तुलना की जाती है यहाँ पे नरेंद्र नेगी जी की, ठीक है। और इनके जन्म दिवस को राज्य प्रेरणा दिवस के रूप में मनाया जाता है। विभिन्न सारी इनकी एल्बम है, ठीक है। एल्बम तो आपको पता ही है, सभी लोग इनके गीत सुनते हैं। इसके साथ साथ देखिए इनकी कुछ साहित्यिक रचनाएं भी हैं जो महत्वपूर्ण हो जाते हैं एग्जाम दृष्टि से। तीन महत्वपूर्ण है। पहली है देखिए खुचकांडी, ठीक है। खुचकांडी एक गन्ने वाली रोटी होती है ना गढ़वाली क्षेत्रों में। दूसरा है देखिए गांगड़ियों की गंगा और श्याणियों का समंदर, ठीक है। और तीसरी जो इनकी रचना है मूठ बोटी की राख, ठीक है, यानी कि मुट्ठी बंद करके रहना। और गांगड़ियों की गंगा श्याणियों का समंदर का मतलब है यहाँ पे कि मतलब सोचते रहना, ठीक है, कल्पनाओं का समंदर, ऐसी इनकी रचना है। तो ये तीन बहुत महत्वपूर्ण रचनाएं हैं इनकी, ठीक है। तो इनको डायलन थॉमस भी कहा जाता है, उत्तराखंड का बहुत महत्वपूर्ण है। और अब हर किसी उत्तराखंड के व्यक्ति को इनसे प्रेरणा लेनी चाहिए, ठीक है, इनको अपना आइकन मानना चाहिए। कैसे इन्होंने विपरीत परिस्थितियों में अपने को ढालते हुए भी ऐसे गीत लिखे, ऐसी रचनाएं दी, जिससे आज ये बहुत फेमस पर्सनैलिटी हैं। इसलिए इनके डे को, इनके जन्मदिन को राज्य प्रेरणा दिवस मनाया जाता है। तो ये हमारे लिए भी एक बहुत बड़ी यहाँ पे ऑनर की बात है, ठीक है। हमारे राज्य में एक से एक टैलेंट रहते हैं। तो दोस्तों ये थे आज उत्तराखंड राज्य के महत्वपूर्ण विविध दिवस। आई होप कि मैं आपको अच्छे से समझा पाया सभी डेज़ के बारे में क्यों मनाते हैं, ठीक है। और बहुत महत्वपूर्ण ये दिवस हैं उत्तराखंड के संदर्भ में। एग्ज़ाम देखिए, वन डे एग्ज़ाम जो होते हैं ग्रुप सी के, वहाँ पे ऐसे क्वेश्चन बनने की ज़्यादा संभावना रहती है। तो एक एक पॉइंट को अच्छे से याद कर ले दोस्तों। और थोड़ा भी टॉपिक अच्छा लगा तो लाइक करना, शेयर करना ना भूलें। कोई कंप्लेन है, कोई त्रुटि हो जाती है मेरे से तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें ताकि मैं नेक्स्ट वीडियो में उसको सुधार सकूँ। So thank you for watching guys. अच्छे से अपनी स्टडी करें, अपना ध्यान रखें। जय हिंद, वंदे मातरम।